हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी का स्वागत है text book super coaching judiciary में। मेरा नाम Vishal Singh है। आज हम लोग Hindu Marriage एक्ट पढ़ने जा रहे हैं। किसी भी स्टेट में, किसी में भी अगर Hindu law आता है, ठीक है, Hindu law में चार एक्ट बेसिकली आते हैं, ठीक है, अगर उसमें Hindu law आता है तो ये वीडियो आपके लिए काम की है। हम्म? क्विक रिवीजन करेंगे, ठीक है, बिल्कुल पूरा एक्ट, Hindu Marriage एक्ट पूरा ही एक ही वीडियो में ख़त्म करेंगे, ठीक। ये क्या होते हैं हम लोग को पता है, इंडिया में Personal लॉज जो होते हैं वो आदमी पे अप्लाई होते हैं। हुँ? जैसे Personal लॉज कौन से होते हैं, वो लॉज जो पर्सन पे और उनकी फैमिली पे Law अप्लाई होगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल कोई भी हिंदू है, आप समझ सकते हैं, कोई भी हिंदू है, अगर वो इंडियन टेरिटरी का डोमिसाइल है और वो बाद में बाहर भी कहीं रहता है तो ये Law उसके साथ वहीं पर अप्लाई भी होगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि अगर किसी और कंट्री में जाके वो रह रहा है, वहाँ पे अगर बाइगेमी अलाउड है, मतलब दूसरी शादी अलाउड है, तो ऐसा नहीं कि वहाँ पे दूसरी शादी कर लेगा, अगर वो वापस आएगा तो उसको पनिशमेंट यहाँ पर दी जाएगी। ऐसा नहीं है कि इसका इन्फोर्समेंट सिर्फ within the territory of India है। ये हम लोग का पब-, प्राइवेट इंटरनेशनल Law का भी कॉन्सेप्ट है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। सेक्शन टू, सेक्शन टू बताता है एप्लीकेशन, एप्लीकेबिलिटी, किस पे अप्लाई होगा ये, ये हिंदू पे अप्लाई होगा। कहने का मतलब है सेक्शन टू ये बताता है हु इज हिंदू, कौन हिंदू होगा, ठीक। सेक्शन टू क्या बताता है कि कौन हिंदू होगा, तो सेक्शन टू के हिसाब से कोई भी जो हिंदू बाय रिलीजियन हो, हिंदू बाय रिलीजियन, फिर चाहे वो लिंगायत कम्युनिटी को फॉलो करता हो, लिंगायत या वीरशैवा, वीरशैवा स्पेलिंग क्या है, बेरक्ट अपना अपने पास रखिएगा, बिना बेरक्ट के वीडियो कोई काम की नहीं है, ठीक है। थोड़ा हम लोग स्पीड अभी बढ़ाएंगे। वीरा शैवा, लिंगा मूवी देखी है आपने, लिंगा, वीरा शैवा, चाहे वो इसको मानने वाला हो या वो followers of, followers of Brahmo Samaj, Brahmo Samaj, Arya Samaj, Brahmo Samaj, Arya Samaj या प्रार्थना समाज, ठीक है, इनका किसी का भी फॉलोअर्स हो तो भी वो हिंदू ही माना जाएगा, ठीक। उसके अलावा, उसके अलावा कोई भी पर्सन, कोई भी पर्सन वो बाय रिलीजन कौन है, बाय रिलीजियन बौद्ध है, बुद्धिज्म, Jainism and Buddhism, Jainism और सिख, यही तीन है ना। हाँ ठीक है। कहने का मतलब है हिंदू कौन होगा, ये सेक्शन टू बता रहा है, उसी के ऊपर ये एक्ट अप्लाई होगा। हिंदू कौन है? हिंदू जो बाय जो बाय रिलीजन कोई हिंदू हो, ठीक है, या तो वो हिंदू ही हो या वो लिंगायत या वीरशैव कम्युनिटी का हो या फॉलोअर्स ऑफ ब्रह्म समाज, आर्य समाज और प्रार्थना समाज, ठीक। दूसरी बात, जो भी कोई बाय रिलीजन बुद्धिज्म हो उसे भी हम हिंदू मानेंगे, जैनिज्म हो उसे भी हिंदू मानेंगे, सिख हो उसे भी हिंदू मानेंगे, in respect of Hindu marriage act, ठीक है। सारे एक्ट में जितने भी हम लोगों ने एक्ट की बात की है, Hindu Marriage एक्ट हो, हिंदू सक्सेशन एक्ट हो, हिंदू अडॉप्टेशन मेंटेनेंस एक्ट हो, हिंदू माइनॉरिटी एंड गार्जियनशिप एक्ट हो, कोई सा भी एक्ट हो, सभी में हिंदू की डेफिनेशन सेम है, ठीक है। तो एक की आप पढ़ लेंगे तो सबकी समझ में आ जाएगी आपको, ठीक है। या वो सारे आदमी जो नॉट बाय रिलीजियन, जो बाय रिलीजियन क्या ना हो, क्या ना हो, मुस्लिम ना हो, क्रिश्चियन ना हो, पारसी ना हो और ज्यूस ना हो, ठीक है। अगर कोई भी आदमी जो डोमिसाइल इन इंडिया है, कोई भी आदमी डोमिसाइल इन इंडिया है, domicile within the territory of India है, और वो मुस्लिम नहीं है, क्रिश्चियन नहीं है, पारसी नहीं है, ज्यूस नहीं है, तो भी उसे हम हिंदू ही मानेंगे इस एक्ट के हिसाब से, ठीक है। इसका एक्सप्लेनेशन है वो ये बताता है, इसका एक्सप्लेनेशन है जो ये बोलता है, क्या बोलता है कि भाई क्या कि कोई भी बाय बर्थ हो सकता है, बाय बर्थ, या उसके बोथ पेरेंट्स जो हैं वो हिंदू हों, अगर उसके बोथ पेरेंट्स हिंदू हैं, या कोई भी वन पेरेंट हिंदू है, अगर वन पेरेंट हिंदू है वो brought up as Hindu, Hindu, उसकी परवरिश जो है वो एज ए हिंदू ही है, ब्रॉट अप एज हिंदू, ठीक। दूसरा मतलब ये वन और टू एक ही साथ हो गए, ठीक है, ये यहाँ पे कर देते हैं आपके एक्ट के हिसाब से वन और टू, हम्म, या जो बाय कन्वर्जन या रीकन्वर्जन, कन्वर्जन से या रिकन्वर्जन से हिंदू हो गया हो, ठीक, इन्हें हिंदू मानेंगे। एक चीज और दी हुई है इसमें, सबसेक्शन टू, टू का टू ये बोलता है कि जो एसटी हैं उनके ऊपर अप्लाई नहीं होगा, एसटी के ऊपर अप्लाई नहीं होगा जो आर्टिकल 366 के आर्टिकल 366 के क्लॉज 25 में जो फॉलो हो रहे हैं उनके ऊपर अप्लाई नहीं होगा, ठीक है, उनके ऊपर ये एक्ट अप्लाई नहीं होगा, वो अपने रूल से जाने जाएँगे, ठीक है, एसटी के ऊपर हम ये नहीं थोप सकते। चलिए समझ में आया कौन है हिंदू? हिंदू वो सारे लोग हैं। सेक्शन 2 हिंदू जानना इसलिए जरूरी है क्योंकि ये Hindu Marriage एक्ट या जितने भी Hindu law के जो कोडिफाइड Law हैं वो सारे हिंदू पे ही अप्लाई होंगे, किसी, क्योंकि ये Personal law है, हमें पता है personal law on the basis of the religion उसके जो है कुछ चीज़ों पे अप्लाई होते हैं, हर चीज़ों पे नहीं, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर हम कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं किसी से तो उसमें कॉन्ट्रैक्ट में कोई मेरा Personal law थोड़े लगेगा, है, वो तो क्या होगा, वो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से डील होगा, या कोई भी और सूट है जो सीपीसी में सिविल Law का, ये सिविल Law है, सिविल Law है लेकिन सिविल में भी Personal law है, ठीक है। हमें पता है जनरली दो टाइप की कोर्टें होती हैं, कोर्टें तो बहुत टाइप की होती हैं, सिविल कोर्ट, क्रिमिनल कोर्ट, ठीक है। जनरली दो टाइप की होती है, बहुत और भी होती हैं, जैसे कंज्यूमर कोर्ट होती है, हैं, और भी होती है, लोक अदालत होती है, तो ये तो वो उनको हटाओ। अगर दो पे आ जाए civil court, criminal court, civil court में भी दो टाइप के मैटर होते हैं, एक पर्सनल मैटर होते हैं, पर्सनल मैटर में Personal law अप्लाई होते हैं on the basis of the religion of the parties, ठीक है। तो ये हम लोग Personal law की बात कर रहे हैं, ठीक है, इतना सब हमें क्लियर है, ठीक है, इस पर हमें नहीं जाना है। आज हम लोग Hindu Marriage act 1955 कभी उस पर भी बात करेंगे। आज हम लोग Hindu Marriage act 1955 को exam पॉइंट ऑफ व्यू से पूरा कंप्लीट करते हैं। चलिए, इतना आपको समझ में आया कौन हिंदू है, जो हिंदू बाय रिलीजन हो, लिंगायत या वीरशैव कम्युनिटी का हो, फॉलोअर्स हो ब्रह्म समाज, आर्य समाज या प्रार्थना समाज का फॉलोअर्स हो तो उसे भी हिंदू मानेंगे, या जो बाय रिलीजन बौद्ध धर्म में आता हो, जैन धर्म में आता हो या सिख में आता हो, या वो सारे पर्सन जो डोमिसाइल इन इंडिया हैं जो नॉट बाय रिलीजन, जो मुस्लिम, क्रिश्चियन, पारसी या ज्यू नहीं हो, ठीक है, क्योंकि इनके अपने पर्सनल लॉज हैं। चलिए इसके बाद में बताया कोई बाय बर्थ हो सकता है। बाय बर्थ कैसे होगा, दोनों पेरेंट्स हिंदू हो तो, या वन पेरेंट हिंदू हो तो वो ब्रॉट अप एज हिंदू, ठीक है, उसकी परवरिश एज ए हिंदू हो, या कोई कन्वर्जन से या रिकन्वर्जन से भी हो सकता है। सबसेक्शन 2 बोलता है कि भाई जो एसटी जो इसके अंदर फॉलो होंगे आर्टिकल 366 का सब क्लॉज 25, उसमें उसके ऊपर ये अप्लाई नहीं होगा। चलिए बहुत बढ़िया। सेक्शन 3 में डेफिनेशंस दी हुई हैं। सेक्शन 3 में क्या दिया हुआ है, कुछ डेफिनेशंस दी हुई हैं। डेफिनेशन में सबसे पहले दिया हुआ है कस्टम, ठीक, ये कस्टम की definition 3A, custom, custom and usage. Custom and usage क्या होते हैं, वो सारे रूल्स, वो रूल्स जो कि, पढ़िए एक बार, वो सारे रूल्स जो कि कंटिन्यूअसली और uniformly followed, continuously and uniformly follow किए जा रहे हों, किसके द्वारा, इसमें साफ-साफ दिया है, आ, किसी भी हिंदू द्वारा, किसी भी हिंदू द्वारा, किसमें, किसी लोकल एरिया में, किसी लोकल एरिया या ट्राइब या कम्युनिटी या ग्रुप और फैमिली, ठीक है। तो हम इससे समझ में आया कि वो सारे रूल ग्रुप और फैमिली, वो सारे रूल्स जिसको कंटिन्यूअसली और यूनिफॉर्मली फॉलोड किया जा रहा है और जो फोर्स ऑफ Law भी बन चुके हैं, ठीक है, जो फोर्स ऑफ Law भी बन चुके हैं अमंग हिंदूज, ठीक है। अब हिंदू में किसमें, एक लोकल एरिया में हो सकता है, ट्राइब में हो सकता है, कम्युनिटी में हो सकता है, ग्रुप और फैमिली में भी हो सकता है, ठीक है। कहने का मतलब है कि अगर किसी फैमिली में भी कोई अगर कस्टम चलता आ रहा है तो वो भी माना जाएगा, लेकिन एक प्रो-, प्रोविज़ो है वो फैमिली के लिए बोलता है कि पहला प्रोविज़ो ये बोलता है कि ये कैसा होना चाहिए, सर, सॉरी सर्टेन होना चाहिए और रीजनेबल होना चाहिए। कोई भी अगर कस्टम है या यूसेज है वो सर्टेन एंड रीजनेबल होना चाहिए। दूसरा ये बोलता है कि भैया दूसरा प्रोविज़ो कि अगर इन केस ऑफ फैमिली है, ठीक है, फैमिली में कोई कस्टम चल रहा है तो वो डिसकंटिन्यू नहीं होना चाहिए, मतलब रेगुलरली तब से चल ही रहा हो। अगर फैमिली के केस में है तो वो डिसकंटिन्यू नहीं होना चाहिए। हम्म, डिसकंटिन्यू हो गया तो वो कस्टम नहीं माना जाएगा। चलिए ये हम लोग समझ गए कस्टम क्या है। ए में, बी में एक डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, उसका कोई मतलब नहीं है। सी में क्या है, फुल ब्लड और हाफ ब्लड। फुल ब्लड हम लोग जानते हैं, हाफ ब्लड हम लोग जानते हैं, ठीक। फुल ब्लड हाफ ब्लड कौन होता है, सगे भाई बहन, ठीक है। सगे भाई बहन तो ये है ही, मतलब जो फुल ब्लड वो होते हैं जिनके मम्मी पापा सेम हो, हाफ ब्लड वो होते हैं जिनके पापा सेम है लेकिन मम्मी अलग है, ठीक, माँ अलग है, फादर सेम है। और एक इसमें दिया हुआ है सी के बाद में D, uterine blood. Uterine blood में सेम माँ से बच्चे हैं लेकिन फादर अलग हैं, ठीक है। यूट्रीन ब्लड में मदर सेम है लेकिन मदर सेम है लेकिन फादर डिफरेंट है, ठीक है। चलो इसके बाद में दो बड़ी चीजें आ जाती हैं, एफ और जी। एफ क्या बोलता है, सपिंडा रिलेशनशिप। सपिंडा रिलेशनशिप, सपिंडा रिलेशनशिप में क्या होता है, इतना बस ध्यान रखना है हमें कि five generation from father side, पांच जनरेशन फादर साइड से और थ्री जनरेशन जो है मदर साइड से। इनमें क्या होता है, सपिंडा रिलेशनशिप में अगर कोई फॉल होता है तो उससे हम शादी नहीं कर सकते, ठीक है। सपिंडा का मतलब सेम पिंड, ठीक है, साफ पिंड, ठीक है, सेम पिंड की बात कर रहे हैं। अगर सपिंडा में फॉल होता है तो उससे शादी नहीं कर सकते हैं, और जिसकी शादी है मतलब जिसकी हम बात कर रहे हैं उससे ही काउंट होगा, ठीक है। अगर मैं अपना काउंट कर रहा हूं तो अपने असेंडेंट की ओर, ऊपर की ओर काउंट होगा पांच जनरेशन तक। अगर पांचवें जनरेशन तक वो फॉल हो रहा है तो हमारी उसकी शादी, मतलब पांचवीं जनरेशन तक अगर हमारा और जिससे शादी होनी है उसके कॉमन एंसेस्टर आ रहे हैं कहीं पर भी पांच जनरेशन तक, तो हमारी शादी नहीं हो सकती। पहले क्या होता था इस एक्ट के आने से पहले सेम पिंड में अगर है, चाहे कितनी भी ऊपर जनरेशन का हो, सेम पिंड का अगर जानकारी निकल आती है तो आपकी शादी नहीं हो सकती। अभी रिसेंटली एक केस आया था दिल्ली हाई कोर्ट में जिसपे उन्होंने उस मैरिज को वॉइड ही माना, जबकि उन लोगों ने नाइनटीन नाइन्टी फाइव के आसपास शादी की होगी और उसको चैलेंज किया गया लगभग दस साल बाद दो हज़ार पाँच आँच में, दो हज़ार पाँच और सात में, ठीक है, जबकि उन लोग को मालूम था कि ये सेम पिंड से हैं, फिर भी शादी की अपनी मर्जी से दोनों फैमिली वालों ने। बाद में हस्बैंड ने जाके दस साल बाद चैलेंज कर दिया, ठीक है। और वो कोर्ट भी कुछ इसमें कर नहीं सकती क्योंकि सेम पिंड में Hindu Marriage एक्ट साफ साफ मना करता है अगर पांच जनरेशन थ्री जनरेशन वाला है। अगर मदर साइड से कहीं से शादी कर रहे हैं तो तीन जनरेशन तक फॉल नहीं होना चाहिए। ध्यान रखिएगा, जिस जनरेशन की शादी हो रही है उसको इंक्लूसिव रखेंगे। हम्म, चलो जी बताता है कुछ prohibited, degree of prohibited relationship, degree of prohibited relationship, degree of prohibited relationship क्या है भाई? ये बोलता है कि जो सेक्शन थ्री के जी में दिए हुए हैं उस डिग्री में आप शादी नहीं कर सकते। सबसे पहला बोलता है कि आप अपने असेंडेंट में किसी से भी शादी नहीं कर सकते। मान लो father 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 father, ठीक है, अब ये फादर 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 की डॉटर, अब मान लो ये शादी करना चाहे इनसे नहीं कर सकते। ये कितना भी ऊपर नीचे हो, ठीक है, कितना भी ऊपर नीचे हो उससे कोई मतलब नहीं है। ये पांच जनरेशन छह जनरेशन नहीं, आप अपनी जनरेशन में किसी से शादी नहीं कर सकते डायरेक्टली ऐसे, ठीक। दूसरा ये बताता है कि आप अपनी जनरेशन में किसी के हस्बैंड या वाइफ से भी नहीं कर सकते। मान लो ये आदमी है, ये अपने ग्रैंडफादर की वाइफ से शादी करना चाह रहा है, नहीं कर सकता, ठीक है। ये आदमी है, ये मान लो कोई डॉटर है, ठीक है, यहाँ पर ये डॉटर है, अब ये डॉटर जो है इनसे शादी करना चाह रही है, नहीं हो सकता, ठीक है। ऐसे सेम में आप शादी नहीं कर सकते। खोलिए सेक्शन खोलिए, उसमें साफ साफ दिया। सबसे पहला जी का पहला पढ़िए, if one is a lineal ascendant of the other, if one is a lineal ascendant of the other, hmm, अगर one is the lineal ascendant of the other है तो शादी नहीं हो सकती। दूसरा, if one was the wife और husband of the lineal ascendant और डिसेंडेंट ऑफ द अदर, ठीक है, तो फिर शादी नहीं हो सकती। हम्म, वाइफ या हस्बैंड है, इनमें से किसी के वाइफ या हस्बैंड है तो उससे शादी नहीं हो सकती। If one was the wife of a brother, ठीक है, इसमें तीन बार दिया है कि अपने भाई के, अपने भाई की वाइफ से भी शादी नहीं हो सकती। इसमें दिया हुआ किस किस की वाइफ से शादी नहीं हो सकती, तीसरे पॉइंट में ये दिया हुआ है किस किस की वाइफ से शादी नहीं हो सकती। तो भाई की वाइफ से, फादर की वाइफ से, मदर की वाइफ से, मदर्स, मदर्स ब्रदर की वाइफ से, मतलब वो मामे ही हो गई हैं, और grandfather wife, grand mother's brothers wife, ठीक है, तो इनकी वाइफ से भी शादी नहीं हो सकती। लास्ट में ये दिया हुआ है कि भाई बहन है तो उनकी शादी नहीं हो सकती, जैसे कि if two are brother and sister, भाई बहन है तो उनकी नहीं हो सकती। अंकल एंड नाइस है, मतलब चचा भतीजी है तो उनकी नहीं हो सकती। आंट एंड नेफ्यू है, चाची और भतीजे की नहीं हो सकती, ठीक है। Childrens of brother and sister, भाई बहनों के बच्चों की शादी नहीं हो सकती, इसमें दिया हुआ ये सब किसमें आ जाएंगे, प्रोहिबिटेड डिग्री में आ जाएंगे। साफ साफ इसमें एक्सप्लेनेशन भी है। अब वो चाहे वो फुल ब्लड हो, चाहे हाफ ब्लड हो, चाहे यूट्रीन ब्लड हो, चाहे वो लेजिटिमेट हो, चाहे लेजिटिमेट हो, चाहे एडॉप्टेड हो, ठीक है, उससे कोई मतलब नहीं। अगर किसी में भी ये फॉल हो रहे हैं तो उसमें शादी नहीं हो सकती। ध्यान आया, सपेंडा और प्रोहिबिटेड डिग्री क्यों दिए हुए हैं? ये इसलिए दिए हुए हैं कि आप इसमें शादी नहीं कर सकते अनलेस एंड अनटिल आपका कस्टम अलाउड करता हो, ठीक है। बहुत सारे लोगों में आपने देखा होगा कस्टम में कि भाभी की, मतलब भाभी से शादी करना अलाउड होता है, अगर भाई आई की डेथ हो जाती है तो उनकी वाइफ से शादी करना अलाउड होता है, बहुत सारे कस्टम्स में है। अगर उसमें अलाउड है तो कोई दिक्कत नहीं है। वैसे ये एक्ट मना करता है Hindu Marriage एक्ट, ठीक। चलो सेक्शन फोर ये बताता है ओवरराइडिंग इफेक्ट। सेक्शन फोर में क्या है, ओवरराइडिंग इफेक्ट कि भाई इस एक्ट के आने के बाद, इस एक्ट के आने के बाद जितना भी पुरानी चीजें हैं सब भूल जाओ, ठीक, सब भूल जाओ। अब जो होगा, जो चीजें इसमें दी हुई हैं, अगर मैरिज है, डाइवोर्स है, एडॉप्शन है, मेंटेनेंस है, वो सॉरी मैरिज है, डाइवोर्स है, और क्या है इसमें, मेंटेनेंस है, ठीक है, एडॉप्शन नहीं है, मेंटेनेंस है, वो सब इसके हिसाब से होगा। चलिए सेक्शन फोर तो ये बोलता है। फोर के साथ साथ सेविंग क्लॉज और देख ले सेक्शन उनतीस, जरा देखिए सेक्शन उनतीस बोलता है कि कुछ चीजों को सेविंग करता है ये। पहला कि कोई भी मैरिज इस, इस एक्ट के आने से पहले, इस एक्ट के सेक्शन उनतीस का पहला देखिए, वो बोलता है कोई भी मैरिज इसके आने से पहले, इस एक्ट के आने से पहले अगर कैसे भी हुई हो, ठीक है, वो वैलिड है, ठीक, उसको हम नहीं बोलते, चाहे इसमें कुछ भी दिया हो। दूसरा ये बोलता है कि अगर किसी के कस्टम में डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज, मैरिज खत्म करने का कोई उनके कस्टम में कुछ भी हिसाब किताब है तो फिर वो अपने हिसाब से कर सकते हैं, उसको भी हम नहीं छेड़ते, ठीक है, इस एक्ट के आने के बाद। तीसरा एक इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा कि स्पेशल मैरिज एक्ट में अगर कोई शादी कर रहा है तो भी इस एक्ट से हमें कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। ये तीन इसकी सेविंग है जिनको कोई ये छूता नहीं है ये एक्ट, बस इतनी बात समझ लो, मतलब उनको अलग कर दिया है। अब आ जाओ इस पे, सेक्शन फाइव बोलता है conditions of valid marriage. Section five बोलता है कब, section five condition of valid marriage, condition of valid marriage, कि कोई भी वैलिड मैरिज होगी कैसे होगी, ठीक, ये बताता है। सेक्शन फाइव के हिसाब से इसमें पांच चीजें हैं, ठीक, देखेंगे इसको थोड़ा डिटेल में। सबसे पहला मोनोगैमी होनी चाहिए, ठीक, कहने का मतलब है कि बाइगेमी हम नहीं होने देंगे। दूसरा साउंड माइंड होना चाहिए।
ठीक। तीसरा एज का दिया हुआ है, एज कितनी होनी चाहिए। चौथा प्रोहिबिटेड डिग्री में नहीं आना चाहिए, जिनकी शादी हो रही है वो प्रोहिबिटेड डिग्री में नहीं होने चाहिए। और पांचवा सपिंडा में नहीं होना चाहिए, ठीक। ये बात करता है, ये कंडीशंस हैं, ठीक है। ये पांच कंडीशंस हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं, वन टू थ्री फोर फाइव। हम्म, चलो एक एक करके हम लोग बात करते हैं इन कंडीशंस की। साथ ही साथ पांच के साथ एक साथ है सेक्शन, सेक्शन सेवन, वो बताता है सेरेमनीज, इसको भी ध्यान रखिएगा, ये भी एजेंशियल कंडीशन है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं लेकिन हमने सेरेमनी परफॉर्म नहीं की, ठीक है। अगर हमने सेरेमनी परफॉर्म नहीं की, ये सारी चीज़ें हैं कि मोनोगैमी है, हमने किसी शादी नहीं की, उसी शादी कर रहे हैं। दूसरा साउंड माइंड भी हम हैं, मेरी एज भी शादी के लायक हो गई है, प्रोहिबिटेड डिग्री में भी नहीं आते हैं, सपिंडा भी नहीं है, लेकिन अगर हमने शादी ही परफॉर्म नहीं की तो फिर क्या है, ये तो एजेंशियल कंडीशन है, उसके साथ साथ सेरेमनीज होना जरूरी है। सेरेमनीज जो है सेक्शन सात को ही पहले देख लेते हैं। चलिए सेरेमनीज क्या है कि भाई हम दोनों में, हम दोनों में मैं और जिसकी शादी हो रही है उसमें कोई भी अगर कोई सेरेमनी शादी के लिए होती हो तो उस सेरेमनी के हिसाब से कर लो। सेक्शन सेवन ये नहीं बता रहा कि ऐसे करो ना, वो तुम्हारे में जैसा होता हो वैसे कर लो तुम, हम्म? चाहे जैसे मुस्लिम्स में है कबूल कबूल कबूल, तो उसी में उतनी में खुश, ठीक है, उससे हमें कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर ये कहो, अगर ये कहो आप कि कोई भी सेरेमनी नहीं कर रहा है, सेरेमनी करनी है हम दोनों में से किसी एक पार्टी की होनी चाहिए, जिससे शादी कर रहा हूं या तो उसको में वो फॉलो होनी चाहिए या मेरी होनी चाहिए, ठीक है, कोई भी फॉर्मेलिटीज हो, ठीक। अब सात का सबसेक्शन टू ये बोलता है कि अगर भाई सात फेरे वाला अग्नि के साथ में, ठीक है, अग्नि के सेक्रेड फायर के साथ सात फेरे लेना, अगर वो आपकी सेरेमनीज में है तो जैसे ही सात फेरे लोगे सो ही आपकी शादी मान ली जाएगी, ठीक, वो सेरेमनीज मान ली जाएगी। चलो ये हो गई सेरेमनीज वाली बात। अब आ जाते हैं इस पे कंडीशंस ऑफ वैलिड मैरिज। अब क्या है, फाइव का वन ये बोलता है कि भाई neither neither party has a living spouse at the time of marriage, कि दोनों में से किसी का भी कोई लिविंग स्पाउस नहीं होना चाहिए। कहने का मतलब है हम बाइगेमी नहीं होने देंगे, ठीक है, ठीक है, बाइगेमी चाहे वो पॉलीएंड्री हो चाहे पॉलीगेमी हो, किसी भी हिसाब से बाइगेमी नहीं चलेगी। किसी का भी जब वो शादी कर रहा है उसका दूसरा लिविंग स्पाउस नहीं होना चाहिए। अगर लिविंग स्पाउस हुआ तो क्या होगा, तो ये बोल रहा है सेक्शन ग्यारह कि वो शादी वॉइड मानी जाएगी। कैसी मानी जाएगी? वॉइड। सेक्शन सेवन में, सेक्शन इलेवन में दिया हुआ है कि कौन कौन सी शादियां वॉइड मानी जाएंगी, मतलब निलवट्टे सन्नाटा, किसी मतलब कुछ नहीं माना जाएगा। In the eyes of law never exist, ठीक।
अब साथ साथ वॉइड तो है ही है, सेक्शन 17 बोलता है साथ साथ पनिशेबल भी है, ठीक है, पनिशमेंट भी दी जाएगी उसकी, किसकी, बाइगेमी की। सेक्शन 17 जब हम लोग पढ़ते हैं तो वो कहता है कि भैया 494 और 495 ऑफ आईपीसी में उसकी पनिशमेंट दी जाएगी इसके हिसाब से। चलो भैया ये भी बात समझ में आ गई, ठीक। और कुछ इसमें है, रुकिएगा एक मिनट, हम्म, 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 ठीक है। एक इंपॉर्टेंट केस है, ध्यान रखिएगा, Sarla Mudgal versus Union of India, Sarla Mudgal versus Union of India. इसमें ये बोला गया था अगर कोई, कोई हिंदू है वो कन्वर्ट होके किसी दूसरे धर्म में, मान लो मुस्लिम धर्म में चार शादी अलाउड हैं, तो कन्वर्ट होके दूसरे धर्म में पहुंच जाता है, फिर वो शादी करता है, तो भी वो बाइगेमी के लिए लायबल होगा, क्योंकि उसकी पहली मैरिज अब भी सबसिस्ट कर रही है, ठीक है। अगर कोई कन्वर्ट हो जाता है तो जब तक डाइवोर्स नहीं हो जाता तब तक के लिए वो दूसरी शादी नहीं कर सकता, ठीक है। अब कन्वर्ट होकर दूसरी शादी में शादी कर, दूसरे कन्वर्ट ही इसीलिए हो रहे हैं दूसरे धर्म में कि हम शादी कर लें, किसी धर्म में चार शादी अलाउड है तो, तो ये नहीं चलेगा, ठीक है। दूसरा है साउंड माइंड, कि क्या होना चाहिए वो साउंड माइंड, 5 का सेकंड, ये 5 का थर्ड, ये 5 का फोर्थ, ये 5 का 5। चलो साउंड माइंड क्या है कि भाई वो तीन तरीके से फिट होना चाहिए। पहली बात तो अनसाउंड नहीं होना चाहिए, ये ध्यान रखना, 5 का सेकंड ये at the time of marriage की बात है, ठीक है। अनसाउंड माइंड नहीं होना चाहिए। दूसरा, दूसरा क्या है, मेंटल डिसऑर्डर नहीं होना चाहिए जिसकी वजह से वो अनफिट हो फॉर मैरिज। तीसरा, रिकरेंट अटैक ऑफ इंसैनिटी नहीं होना चाहिए, रिकरेंट अटैक ऑफ इंसैनिटी, ठीक, ये नहीं होना चाहिए। अगर इनमें से कोई भी at the time of marriage हुआ तो वो मैरिज क्या हो जाएगी, इसके हिसाब से मैरिज क्या है, इसको दो थोड़ा साइड में कर देते हैं, इसके हिसाब से मैरिज क्या हो जाएगी, ये सेक्शन 12 बोलता है ये मैरिज वॉइडेबल होगी, ठीक है। वॉइडेबल के साथ साथ बस वॉइडेबल ही होगी। हम्म। अब आ जाओ ए, एज वाली बात, ठीक है, एज वाली बात यहाँ पर लिख देते हैं। एज ये बोलता है 5 का 3, जिसकी भी शादी होनी है उसकी जो मेल है उसकी एज 21 साल होनी चाहिए और जो फीमेल है उसकी एज 18 साल होनी चाहिए, ठीक है। अब अगर मान लो फिर भी कोई वॉयलेशन करता है इसका, शादी कर लेता है, तो उस शादी का स्टेटस क्या होगा बताइए। अगर कोई माइनर शादी कर लेता है तो उसका स्टेटस क्या होगा, इसके लिए ये साइलेंट है, ये कुछ नहीं बोलता। ये एक्ट, Hindu Marriage एक्ट, अगर कोई, पहली बात तो इसमें एज तो दी हुई है कि इस एज पे शादी आप कर सकते हो, मेल की 21 होनी चाहिए, फीमेल की 18 होनी चाहिए, उससे कम हुई तो फिर भाई दिक्कत है। अब क्या दिक्कत है ये नहीं बता रहा है। अगर पूछें कि अगर शादी हो गई तो शादी का स्टेटस क्या होगा, ये साइलेंट है इस चीज पे, ये नहीं बता रहे स्टेटस क्या होगा। भाई स्टेटस वैलिड होगा, हम्म, लेकिन पनिशमेंट है इसकी, ठीक है, पनिशमेंट है, ठीक। पनिशमेंट कितनी है? पनिशमेंट इसकी दी हुई है सेक्शन 18 में, और पनिशमेंट है दो साल की सजा और एक लाख रुपया फाइन, वन लाख रुपीस फाइन। एक मिनट, दो साल की सजा और एक लाख रुपया फाइन, ठीक है। स्टेटस वैलिड है, ध्यान रखिएगा। अगर आप हिंदू एडॉप्टेशन एंड मेंटेनेंस की नहीं, हिंदू माइनॉरिटी एंड गार्जियनशिप एक्ट की अगर बात करें तो हिंदू माइनॉरिटी एंड गार्जियनशिप का सेक्शन सिक्स भी ये बोलता है कि जो माइनर वाइफ होगी उसका जो गार्जियन होगा उसका हस्बैंड होगा, ठीक है। तो तभी तो आप वैलिड मान रहे हो शादी है, जब उसकी, अब आप उसकी जो है गार्जियनशिप ही पूरी उसको दिए दे रहे हो उसके हस्बैंड को, इसका मतलब कि वैलिड है। तीसरा चौथा पॉइंट ये, अगर प्रोहिबिटेड डिग्री जैसे कि थ्री के जी में, थ्री के जी में जो दिया हुआ था प्रोहिबिटेड डिग्री जो दी हुई है, अगर उसमें से कहीं फॉल हो जाता है, ठीक है, प्रोहिबिटेड डिग्री थ्री के जी में दी हुई थी, अगर उसमें कहीं फॉल हो जाता है तो ये क्या होगा, तो भैया ये आपकी मैरिज वॉइड हो जाएगी, ठीक है। सेक्शन 11 बोलता है वॉइड हो जाएगी। लेकिन अगर कस्टम परमिट करते हैं, अगर कस्टम परमिट करते हैं, अगर आपका एक्सेप्ट, एक्सेप्ट अगर कस्टम एंड यूसेज परमिट करते हैं, कस्टम एंड यूसेज, तो भैया आप कर लो, कोई बात नहीं। अगर आपके कस्टम में अलाउड है तो आप प्रोहिबिटेड डिग्री में भी कर सकते हो, हमें कोई दिक्कत नहीं, ठीक। साथ ही साथ इसकी पनिशमेंट दी हुई है सेक्शन 18 में, कितनी है इसकी पनिशमेंट है one month simple imprisonment, one month simple imprisonment और हजार रुपये फाइन, एक हजार फाइन, ठीक। ध्यान रखिएगा, ये इसकी हम लोग बात कर रहे हैं इतना। हम्म, अब आ जाओ सपिंडा। सपिंडा के केस में भी यही है। सपिंडा केस में क्या है, थ्री एफ में दिया हुआ है। सपिंडा में अगर फॉल करते हो वही तीन जनरेशन पांच जनरेशन वाला, तो भी ये आपकी शादी कैसी मानी जाएगी, वॉइड मानी जाएगी। किसमें दिया हुआ है, सेक्शन 18 में दिया हुआ है, सॉरी 11 में दिया हुआ है, ठीक है। सेक्शन 11 में वॉइड मानी जाएगी और सेक्शन 18 में इसकी पनिशमेंट दी हुई है। कितनी है पनिशमेंट इसकी, यही है वन मंथ सिंपल इम्प्रिजनमेंट और एक हजार रुपये फाइन, दोनों की पनिशमेंट सेम है, ठीक है। चलिए ये तो हो गया आपका ये conditions of valid marriage, very good. और साथ साथ हम लोगों ने सेरेमनीज भी देख ली। हम्म, चलो अब क्या हुआ उसके बाद में ये समझ लो कि वॉइड मैरिज क्या है, वॉइडेबल मैरिज क्या है, ठीक है। पहले ये देख लेते हैं। वॉइड मैरिज हम लोगों ने अभी अभी देखा, वॉइड मैरिज तीन टाइप की है, ठीक। कौन कौन सी, अगर कोई भी बाइगेमी कर रहा है तो, अगर बाइगेमी किया है तो दूसरी मैरिज वॉइड हो जाएगी। दूसरा, अगर वो प्रोहिबिटेड डिग्री में शादी कर रहा है तो, अगर कस्टम उसका अलाउड नहीं कर रहा है तो, प्रोहिबिटेड डिग्री में शादी कर रहा है तो भी, और साथ में तीसरा सपिंडा, अगर सपिंडा में शादी कर रहा है तो भी वॉइड होगी, ठीक, एक्सेप्ट कस्टम ना परमिट कर रहे हो, ठीक है। इन तीनों ही केसेस में मैरिज क्या मानी जाएगी, वॉइड। बोलता कौन सेक्शन है, इलेवन, ठीक है।
बाइगेमी के लिए पहली मैरिज वैलिड होना जरूरी है। मान लो पहली मैरिज मेरी वॉइड है, ठीक है, पहली मैरिज मेरी वॉइड है, फिर मैं दूसरी कर ले रहा हूं तो क्या बाइगेमी में आऊंगा? नहीं, ठीक है। अगर पहली मैरिज वैलिड है, दूसरी में शादी कर रहा हूं तो दूसरी वॉइड है और दूसरी वाइफ को वाइफ का स्टेटस भी नहीं मिलेगा, ठीक है। प्रोहिबिटेड डिग्री हमें पता है जो सेक्शन थ्री जी में दिए हुए हैं, अगर इसमें किसी में शादी कर ली तो, और ये थ्री एफ में सपिंडा, अगर सपिंडा में शादी कर ली तो, बस इतनी सी बात है सेक्शन ग्यारह में। सेक्शन बारह में क्या दिया हुआ है? वॉइडेबल मैरिज, कि वॉइडेबल मैरिज कब मानी जाएगी? वॉइडेबल मैरिज वैलिड मैरिज होती है अनलेस एंड अनटिल कोई भी पार्टी अनल कराने के लिए उसे कोर्ट ना पहुंच जाए। जब तक कोर्ट द्वारा वो अनल ना हो जाए तब तक क्या है, वो वैलिड मैरिज है, ठीक है। वॉइडेबल मैरिज में कौन कौन से आएंगे? सबसे पहला है pre act polygamous marriage, pre act polygamous marriage, ठीक। इसमें क्या दिया हुआ है? इसमें अगर किसी ने एक्ट के आने से पहले, मतलब इस एक्ट के 18 मई 1955 से पहले, 18 मई, मई 1955 से पहले, उससे पहले किसी ने अगर शादी कर रखी है एक और, तो उस केस में यह जो है बाइगेमी के केस में, ठीक है, बाइगेमी के केस में, हम्म, एक मिनट रुकिएगा, हम्म, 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 नहीं भाई कहाँ पहुंच गया मैं, एक मिनट, वही मैं कहूँ, ये मैं सेक्शन थर्टीन पे पहुंच गया था हूँ, चलिए कोई नहीं। वॉइडेबल मैरिज कौन कौन सी होंगी? सबसे पहले वॉइडेबल मैरिज हम समझ गए। वॉइडेबल मैरिज कौन सी होती है? वॉइडेबल मैरिज वो होती हैं जिसमें हम क्या कर रहे हैं, जिसमें मैरिज जो है, है तो वैलिड, ठीक है, मैरिज वैलिड है, लेकिन जब तक अगर कोई पार्टी अनल कराने पहुंच गया, कोर्ट ने अगर अनल कर दी तो फिर वो वॉइड हो जाएगी, ठीक है, तो वो खत्म हो जाएगी उसी दिन से, जिस दिन से कोर्ट की डिग्री पास हो जाएगी उस दिन से। इसके चार हैं, सेक्शन बारह में चार दिए हुए हैं। सबसे पहला है इम्पोर्ट इम्पोर्टेंसी, सबसे पहला है इम्पोर्टेंसी। दूसरा है किसी ने भी कैसे फियर या कंसेंट ऑब्टेन बाय फियर और force, consent obtain by fear और फोर्स। तीसरा है अनसाउंडनेस, ये पहले था, ये बाद में होगा, हाँ। चौथा है pregnancy of women at the time of marriage, pregnancy of women At the time of marriage. देखो ये हैं जिसमें आप वॉइडेबल मैरिज के लिए कोर्ट जा सकते हो। कौन कौन से? सबसे पहला इम्पोटेंसी। अगर जो है पार्टी में से कोई भी एक इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है मतलब कि जो सेक्सुअल एक्ट है वो पूरी तरीके से कंप्लीटली नहीं कर पाता है, ठीक, तो उस, उस केस में आप कोर्ट जा सकते हो मैरिज को वॉइड कराने के लिए, ठीक है। सबसे पहला आपका था इम्पोटेंसी। दूसरा है आपका consent obtain by force of fraud. अगर फोर्स या फ्रॉड से कंसेंट ली गई है, ठीक है, किसी को पिस्टल रख के तेरे नाम के सलमान भाई की तरह एकदम लड़की उठा के ले आए और जबरदस्ती शादी कर रहे हो, ठीक है, या पकड़ौआ शादी जो होती है बिहार में, पकड़ौआ शादी में क्या होता है, किसी की नौकरी लग गई उसे उठा लो, जबरदस्ती शादी करा दो। जबरदस्ती शादी कराने से शादी वैलिड नहीं होती है, शादी वॉइडेबल होती है। जिसकी कंसेंट फोर्सफुली ली गई है वो कोर्ट में जाके केस शादी को वॉइड करा सकता है। लेकिन इसमें कुछ कंडीशन है कि क्या एक साल के अंदर विद इन वन ईयर आपको केस फाइल करना पड़ेगा जब से आपको पता चला है। फोर्स के मतलब फियर के बाद, फियर और फोर्स एक ही बात है, आप फ्रॉड और लो, ठीक है, फ्रॉड, ठीक, फ्रॉड आपके साथ धोखा दे के शादी की गई है, बता दिया कि लड़का जो है न्यायाधीश है और जो है शादी करा दी, बाद में पता चला जे तो जो है झोला छाप वकील हैं, तो फिर फ्रॉड हुआ है, ठीक है। इस केस में फ्रॉड से या फोर्स से, ठीक है, फ्रॉड या फोर्स दो चीज़ें लो, ठीक, कंसेंट ऑब्टेन बाय फ्रॉड और force, consent obtain by fraud या तो किया है या फोर्स। तो फ्रॉड और फोर्स के केस में जब से आपको फ्रॉड पता चला या जब से जो है फोर्स या फियर खत्म हुआ, ठीक है, उस समय से एक साल के अंदर केस फाइल करना होगा। और उसके साथ साथ आप फ्री कंसेंट से, जब से आपको ये खत्म हुआ तब से आप उसके साथ फ्री कंसेंट से रहेंगे भी नहीं, ठीक है। फ्री कंसेंट का रहना मतलब एक ये भी चीज़ मान सकते हैं कि जब से आपको जो है फोर्स खत्म हुआ या जानकारी हुई, फ्रॉड की जानकारी, उस दिन से आपने सारे संबंध उनसे खत्म कर दिए, सेक्सुअल और सब कुछ, ठीक है। तीसरा ये अनसाउंडनेस, अनसाउंडनेस आपको मालूम है, लेकिन अनसाउंडनेस के लिए वॉइडेबल के लिए तभी आप जा सकते हैं जब क्या होगा, जब वो at the time of marriage, जब at the time of marriage वो अनसाउंड हो, ठीक है, बाद में वो पागल हो जाता है, कुछ नहीं कर सकते, अब जीवन काटो उसके साथ। At the time of marriage वो अनसाउंड हो, ठीक है, at the time of marriage. इसमें क्या है, वही तीनों चीजें हैं, unsoundness of mind, mental disorder और recurrent attack of insanity. Pregnancy of women at the time of marriage, ये भी एक ग्राउंड है कि at the time of marriage जिससे शादी हुई है वो पहले से ही प्रेग्नेंट थी, ठीक है, तो भी आप शादी को वॉइडेबल करवा सकते हो। इसमें, इसमें भी कुछ कंडीशन है कि जब से आपको पता चला विद इन वन ईयर आप केस फाइल कर सकते हैं, एक साल में केस फाइल नहीं किया तो बाद में नहीं कर सकते। दूसरा, आपको इस बात का मालूम भी नहीं था कि वो at the time of marriage आप जो है इस बात से अवेयर नहीं थे कि वो प्रेग्नेंट है, ठीक है। तीसरा, जब से आपको पता चला उसके बाद से आपने कोई भी सेक्सुअल इंटरकोर्स भी ना किया उसके साथ, ठीक है, उसके बाद से आपने कोई भी सेक्सुअल इंटरकोर्स ना किया हो उसके साथ, तभी आप केस फाइल कर सकते हैं, वरना नहीं कर सकते। ये थे सेक्शन बारह, सेक्शन बारह में वॉइडेबल मैरिज के ग्राउंड। हम लोगों ने कौन कौन से सेक्शन पढ़ लिए हैं जरा देखिएगा। हम लोगों ने एक से लेके पाँच तक पढ़ा अभी, ठीक, उसके बाद में सेक्शन सिक्स है नहीं, सेक्शन सेवन पढ़ा, सात के बाद में हम लोग ने इलेवन और ट्वेल्व, ठीक, इतना हम लोग देख चुके हैं। अब देख लो सेक्शन सिक्सटीन, सिक्सटीन ये बोलता है कि साथ में और दो और देख चुके हैं हम लोग, सत्रह, सत्रह में क्या दिया हुआ था, इलेवन ट्वेल्व सेवनटीन भी देख चुके हैं, सेवनटीन और एट्टीन। बताओ सेवनटीन एट्टीन हम लोग ने कहाँ देखे अभी, जल्दी बताओ, ठीक, सेक्शन सेवनटीन एट्टीन में क्या देखा, कमेंट करके जल्दी बताइए। अब क्या है, एक सेक्शन और देख लेते हैं पहले, सेक्शन सोलह। सोलह ये बोलता है कि भाई अगर वॉइड या वॉइडेबल मैरिज से कोई बच्चा हुआ है तो उसका क्या स्टेटस होगा, ठीक है। सेक्शन सिक्सटीन बोलता है लेजिटिमेसी ऑफ द चाइल्ड, क्या वो लेजिटिमेट होगा, वॉइड मैरिज से कोई बच्चा पैदा हुआ है या voidable, legitimacy of child, legitimacy of child, अगर कोई वॉइड या वॉइडेबल मैरिज से कोई बच्चा हुआ है तो उसका क्या स्टेटस होगा, वो लेजिटिमेट होगा कि लेजिटिमेट होगा, इसकी हम बात कर रहे हैं, ठीक। तो सेक्शन सोलह का वन, सिक्सटीन का वन ये बोलता है बच्चा कैसा होगा, चाहे वो वॉइड मैरिज से पैदा हुआ हो फिर भी वो लेजिटिमेट होगा, ठीक। अगर सेक्शन टू ये बोल, सोलह का दो ये बोलता है कि वॉइडेबल मैरिज में जब तक डिग्री कोर्ट पास नहीं कर देती उससे पहले कोई भी बच्चा अगर या तो या तो मतलब उसमें कोई बच्चा अगर पैदा होता है तो वो भी लेजिटिमेट माना जाएगा, ठीक है, बिगॉटन या बोर्न, ठीक है, दोनों ही चीजों में जब से वॉइडेबल मैरिज में जब तक कोर्ट की डिग्री पास नहीं हो जाती उससे पहले कोर्ट की डिग्री पास होती है उसके बाद कोई होता है तो वही लेजिटिमेट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर लेजिटिमेसी ऑफ चाइल्ड की बात कर रहे हैं। सोलह का तीन ये बोलता है कि भाई चाहे बच्चा चाहे वॉइड मैरिज से हो चाहे वॉइडेबल मैरिज से हो, दोनों ही केसेस में, दोनों ही केसेस में वो क्या है, वो प्रॉपर्टी इनहेरिट करेगा, इनहेरिट करेगा अपने पेरेंट्स की, ठीक है, मतलब प्रॉपर्टी उसे मिलेगी अपने पेरेंट्स की, ठीक है, चाहे वो वॉइड मैरिज से हुआ चाहे वॉइडेबल मैरिज से हुआ। तो ये हमारा सेक्शन सोलह बोलता है। चलो तो हम लोगों ने कौन कौन से देख लिए, हम लोगों ने सेक्शन वन से फाइव, सिक्स है नहीं, सेवन देख लिया है, इलेवन ट्वेल्व सेवनटीन एटीन, साथ में सिक्सटीन भी देख लिया है। अब रह जाता है बीच में सात के बाद में नौ और दस, ठीक है। नाइन और टेन क्या बोलता है, सेक्शन नाइन बात करता है restitution of conjugal right, restitution of conjugal right, Restitution of conjugal right क्या बोलता है कि भैया कि अगर कोई भी, कोई भी आदमी जो है आपस में कोई भी, ठीक है, एदर पार्टी, एदर पार्टी जो है विड्रॉ कर रही है, either party withdraw from the society of other, withdraw from the society of other, दूसरे से जो है विड्रॉ कर लिया है, तो जो क्या है दूसरी पार्टी जो है एक और विदाउट रीजनेबल ग्राउंड, बिना किसी रीजनेबल ग्राउंड के, विदाउट रीजनेबल ग्राउंड अगर कोई शादी जो है विड्रॉ कर रहा है तो उस केस में क्या होगा, उस केसेस में वो रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट का केस फाइल करेगा और कोर्ट जो है उससे कहेगी नहीं भाई साथ में रहो। अरे शादी क्यों की थी, इसीलिए तो की थी कि भाई साथ में रहे, है कि नहीं। अब उन्हें नए घर में अच्छा ही नहीं लग रहा है तो क्या किया जाए, तो भैया एक प्रोविजन दिया हुआ है Hindu Marriage एक्ट में, रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट का केस फाइल करिए तो कोर्ट उन्हें डिक्री पास करेगी भैया साथ में रहो जाके। डिक्री ही पास करेगी, कोई ये नहीं कि जैसे वारंट इशू कर देगी अरेस्ट करके आपके पास छोड़ दिया जाएगा लाके, ऐसा कुछ नहीं है। क्या होगा, केवल डिक्री पास करेगी। अगर फिर भी कोर्ट की डिक्री के बाद भी वो नहीं आता है तो क्या है, तो दो ऑप्शन है आपके पास, ठीक है। एक तो आप एग्जीक्यूशन के लिए जा सकते हैं। एग्जीक्यूशन के लिए क्या है कि ऑर्डर 21 के रूल 33 में ये बोल दिया जाएगा अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टी हो जाएगी, उसकी, उसकी प्रॉपर्टी अटैच हो जाएगी, ठीक। दूसरा ये है कि आप डाइवोर्स के लिए जा सकते हैं, डाइवोर्स का ग्राउंड बन जाएगा। अगर एक साल तक ये नहीं हुआ, ठीक है, एक साल तक ये नहीं हुआ, 13 का वन ए, ठीक है, 13 का वन ए बोलता है कि उसे जो है अगर एक साल तक अगर रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट की डिग्री पास हुई है, आप नहीं आ रहे, मतलब कोई भी आपस में उन दोनों में संबंध चालू नहीं हुआ, तो फिर आप डाइवोर्स क्लेम कर सकते हैं। ये बोलता है सेक्शन 9। इसमें एक बार इसकी वैलिडिटी चेक की गई थी कि भाई ये कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है कि नहीं, कि भाई आप वुमेन को एज ए, अ, कोई ऑब्जेक्ट थोड़े ट्रीट कर सकते हैं कि नहीं वो उसके शादी के बाद उसके पास रहना ही रहना है, ठीक है। जबकि इसमें यह है अगर रीजनेबल ग्राउंड है, रीजनेबल ग्राउंड है तो वो बाउंड नहीं है साथ रहने के लिए। अगर कोर्ट को वो प्रूव कर दे कि मेरे पास रीजनेबल ग्राउंड है, ये मारते हैं हमें, या कोई भी रीजनेबल ग्राउंड हो, ठीक है, <laughs> कोई भी रीजनेबल ग्राउंड हो सकता है कि खर्राटे ज़्यादा लेते हैं, नहाता नहीं है या कुछ भी है, तो वो रीजनेबल ग्राउंड कुछ हो सकता है। लेकिन अगर रीजनेबल ग्राउंड कोई नहीं है तो फिर क्या है, तो आप नहीं अलग रह सकते। हम्म? साथ ही साथ यह है कि इसकी वैलिडिटी कि क्या वुमेन को एज ए ऑब्जेक्ट ट्रीट कर रहे हैं इसे, ठीक है, इसकी वैलिडिटी चेक हुई थी, क्या वुमेन को एज ए ऑब्जेक्ट ट्रीट किया जाएगा। तो भैया एक केस है सरोज रानी वर्सेस सुदर्शन कुमार, सरोज रानी वर्सेस सुदर्शन कुमार, जिसमें ये बोला गया था कि नहीं ये कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है। क्या बोला गया था कि ये कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है। चलो वेरी गुड। अब आ जाता है सेक्शन 10। सेक्शन 10 बात करता है जुडिशियल सेपरेशन की।
जुडिशियल सेपरेशन क्या है? जुडिशियल सेपरेशन, जुडिशियल सेपरेशन ये है कि डाइवोर्स हम नहीं लेना चाहते लेकिन हम साथ रहना नहीं चाहते, ठीक है। डाइवोर्स लेने का तो मतलब ये है कि अब हमेशा के लिए संबंध खत्म, अब तुम अपनी ओर हम अपनी ओर, ठीक, तुम चाहे किसी और से शादी करो या कुछ भी करो। बोले डाइवोर्स नहीं लेना चाहते लेकिन हम जो है साथ नहीं रह सकते, ठीक। डाइवोर्स में क्या, अब चार बच्चे हैं, अब चार बच्चे के बाद हम क्या डाइवोर्स लेंगे अब हम इनसे, हैं, तो डाइवोर्स नहीं लेना है लेकिन साथ नहीं रह सकते, तो क्या करना है आपको, तो जुडिशियल सेपरेशन ले सकते हैं। जुडिशियल सेपरेशन किस ग्राउंड पे ले सकते हैं? वही सारे ग्राउंड जो डाइवोर्स के लिए अवेलेबल हैं थर्टीन वन में और थर्टीन टू में। थर्टीन वन में हमें मालूम है नाइन ग्राउंड्स अवेलेबल हैं डाइवोर्स के दोनों के लिए, टू बोथ द पार्टीज, ठीक है, हस्बैंड या वाइफ दोनों ही डाइवोर्स के लिए नाइन ग्राउंड है। और थर्टीन के टू में फोर एडिशनल ग्राउंड है वुमेन के पास, फोर एडिशनल ग्राउंड है वुमेन के पास, ठीक है। तो ये जुडिशियल सेपरेशन क्या होता है? जुडिशियल सेपरेशन होने पे ये नहीं कि आप दूसरी शादी कर लो ये वो, अगर कोई एक मर जाता है तो फिर दूसरा जो है उसकी प्रॉपर्टी उसे मिलेगी, ठीक है। बस ये है थोड़े टाइम के लिए, टेम्परेरी टाइम, मतलब टेम्परेरी आपकी शादी जो है सस्पेंड कर दी गई है, ठीक है। सस्पेंशन भी बोल सकते हैं या हम्म, खत्म नहीं हुई है शादी तो है, ठीक। चलो ये है जुडिशियल सेपरेशन। हाँ, सेक्शन टेन हम लोगों ने देख ही लिया। अब ग्यारह हम देख ही चुके हैं। ग्यारह में क्या था? ग्यारह में मतलब वॉइडेबल, बारह, ग्यारह में वॉइड, बारह में वॉइडेबल। अब आ जाओ सीधे डाइवोर्स पे, हम्म, अब आ जाओ सीधे डाइवोर्स पे। डाइवोर्स में क्या है? डाइवोर्स में इसमें तीन तरीके हैं। एक तो थर्टीन वन में दिया हुआ है, मतलब grounds available, grounds of divorce डाल दीजिए आप, ग्राउंड्स ऑफ डाइवोर्स कि डाइवोर्स के ग्राउंड क्या हैं। सबसे पहले थर्टीन वन में दोनों पार्टीज के पास अवेलेबल हैं, नौ ग्राउंड्स हैं, ठीक। फिर थर्टीन का टू है कि फोर एडिशनल ग्राउंड है, किसको फोर एडिशनल ग्राउंड दिए हुए हैं वुमेन को, ठीक। और उसके बाद में थर्टीन बी है, थर्टीन बी क्या बोलता है? डाइवोर्स बाय म्यूचुअल कंसेंट। हम्म, चलो थर्टीन वन में ग्राउंड आपको मालूम ही है कौन कौन से हैं, नाइन ग्राउंड हैं। सबसे पहला है एडल्ट्री, दूसरा है क्रुएल्टी, तीसरा है डिजर्शन। डिजर्शन का ध्यान रखिए, डिजर्शन में कम से कम टू ईयर से, जब आप केस फाइल करें दो साल से डिजर्शन होना चाहिए, ठीक है। चौथा है आपका नाइन है ना, कन्वर्जन मान लीजिए, कन्वर मान क्या लीजिए है ये, ठीक है। पांचवा है आपका कन्वर्जन हो गया, रेनाउंस द वर्ल्ड, संन्यासी अन्यासी बन गया, रेनाउंस द वर्ल्ड। और एक प्रिजम्पशन ऑफ डेथ है। कौन कौन सा छूट रहा है भाई, बहुत छूट गए। प्रिजम्पशन ऑफ डेथ, अडल्ट्री हो गया, क्रुएल्टी हो गया, डिजर्शन हो गया, कन्वर्जन हो गया, रिनाउंस द वर्ल्ड हो गया, डिजर्शन ऑफ डेथ हो गया, और कौन सा है, ये एक मिनट रुकिएगा। हाँ, एक वेनरियल डिसीज, ऐसी कोई बीमारी है जो फैल सकती है, ठीक है, छुआछूत वाली। सात के बाद में आठवां आपका है इंसैनिटी, ठीक। नमा है आपका लेप्रोसी, लेप्रोसी हट चुका है, कमेंट करके बताइएगा लेप्रोसी। चलिए मैं बता दूं, Personal law अमेंडमेंट एक्ट 2019 से इसको हटा दिया, 2019 से इसको हटा दिया। अब लेप्रोसी एज ए ग्राउंड नहीं है, अब आठ ही रह गए हैं, ठीक है। ये आपके सारे ग्राउंड हैं। एडल्ट्री हमें मालूम है कि एडल्ट्री अगर कोई भी आदमी अपने, अपने स्पाउस के अलावा किसी से भी कोई संबंध बनाता है तो लेप्रोसी का एक लीडिंग केस है, लेप्रोसी नहीं एडल्ट्री का, एडल्ट्री का एक लीडिंग केस है, कौन सा, Joseph Shine versus Union of India. Comment करके बताइएगा Joseph Shine versus Union of India में क्या हुआ था, ठीक है, ये आपके लिए मैं छोड़ रहा हूँ। चलो, फोर एडिशनल ग्राउंड हैं वाइफ के पास, वाइफ के पास चार एडिशनल ग्राउंड हैं। पहला है pre act polygamous marriage, pre act polygamous marriage, अगर उससे इस एक्ट से पहले उसकी एक से ज़्यादा शादी है तो दूसरी वो डाइवोर्स मांग सकती है। दूसरा, दूसरा क्या था, हम्म, हम्म, हम्म। सोडोमी, रेप, बेस्टेलिटी, अगर वो सोडोमी के लिए हस्बैंड जो है सोडोमी या रेप या बेस्टेलिटी इसके लिए अगर वो लाइबल है, हैं, बेस्टेलिटी, तो भी वो उससे डाइवोर्स मांग सकती है। तीसरा है आपका non resumption of cohabitation, non resumption of cohabitation, अगर मेंटेनेंस मांगा है उसके बाद में वो नहीं दे रहा है तो वो भी एक ग्राउंड है नॉन रिजम्पशन ऑफ कोहिबिटेशन, मतलब हम लोग के बीच में अब वो है साल भर से कुछ भी ऐसा नहीं हो रहा है। चौथा आपका है option of puberty. Option of puberty क्या कहता है कि कोई भी लड़की है पंद्रह साल से छोटी है, उसकी शादी हो गई तो उस पंद्रह से अठारह साल के पीरियड में उसके पास यह हक है कि वो डाइवोर्स ले सकती है, ख़त्म कर सकती है, ऑप्शन ऑफ पुबर्टी, ठीक है। लेकिन अठारह के बाद में नहीं, अठारह तक, पंद्रह से कम पे शादी हो गई थी, अठारह तक वो उससे डाइवोर्स मांग सकती है। हम्म, चलो ये थे four additional ground to women. अब देखते हैं mutual consent, divorce by mutual consent section thirteen B कब जोड़ा गया था, उन्नीस सौ छिहत्तर में।
सेक्शन थर्टीन बी कब जोड़ा गया था? 1976 में। क्या है कि म्यूचुअल कंसेंट से डाइवोर्स ले रहे हैं, म्यूचुअल कंसेंट क्या है, दोनों लोग चाहते हैं अलग होना, ठीक है। क्या करना पड़ेगा, हमें ज्वाइंट पिटीशन डालनी पड़ेगी कोर्ट में। इसमें क्या होता है, पिटिशनर वन पिटिशनर टू होता है, कोई रिस्पोंडेंट नहीं होता है। ज्वाइंट पिटीशन डालेंगे, ज्वाइंट पिटीशन लिखेंगे कि हम एक साल से अलग रह रहे हैं और हम साथ में रहना भी नहीं चाहते हैं, ठीक है। तो कोर्ट क्या करेगी, जैसे ही पिटीशन फाइल होगी उसके फिर सिक्स मंथ का कूलिंग पीरियड, छः मंथ बाद की डेट डाल देगी और इस छः मंथ से अठारह मंथ के अंदर हमें आके कोर्ट में दोबारा कंसेंट देनी पड़ेगी और कोर्ट फिर डिक्री ग्रांट कर देगी, ठीक है। पहले जिस दिन पिटीशन डाली उसके बाद में अगली डेट जो है कूलिंग पीरियड के बाद छः महीने का टाइम दिया था, छः महीने की अगली डेट लगेगी, छः महीने बाद आप कभी भी आइए, लेकिन अठारह मंथ से पहले आइए तो कोर्ट आपको डाइवोर्स ग्रांट कर देगी, ठीक है। इसका एक बहुत लीडिंग केस है रूपा हुर्रा वर्सेस अशोक हुर्रा, रूपा हुर्रा वर्सेस अशोक हुर्रा, इसको भी जरूर ध्यान रखिएगा। इसमें क्या हुआ था, इसमें जो है सुप्रीम कोर्ट ने अब क्यूरेटिव पिटीशन का इस्तेमाल करते हुए आर्टिकल 142 में, ठीक है, क्यूरेटिव पिटीशन में आर्टिकल 142 में डाइवोर्स ग्रांट किया था, ठीक है। चलो ये हो गया आपका थर्टीन बी। फोर्टीन ये बोलता है, सेक्शन फोर्टीन वेरी इंपॉर्टेंट कि शादी के एक, एक साल के अंदर, ठीक है, डेट ऑफ मैरिज के विद इन वन ईयर आप डाइवोर्स के लिए नहीं जा सकते, विद इन वन ईयर आप केस फाइल नहीं कर सकते डाइवोर्स के लिए, ठीक है, एक साल के अंदर। सेक्शन फिफ्टीन ये बोलता है कि डाइवोर्स होने के बाद आप कब शादी कर सकते हो, डाइवोर्स होने के बाद आप कब शादी करते हो। इसमें दो बातें हैं कि अगर उसके पास अपील का राइट है, अपील का राइट नहीं है, अपील का राइट अगर नहीं है तो डाइवोर्स के तुरंत बाद ही शादी कर सकते हो। अगर उसके पास अपील का राइट है तो दो बातें होंगी, या तो वो अपील का राइट जो है वो जिस डेट में है वो एक्सपायर हो चुका हो, दूसरा अगर उसने केस फाइल अपील कर दी है तो जब तक वो डिसाइड ना हो जाए तब तक आप शादी नहीं कर पाओगे, ठीक। सेक्शन 15 क्या बोलता है कि डाइवोर्स होने के बाद तुरंत आप शादी कर सकते हो, कब शादी कर सकते हो, डाइवोर्स होने के बाद शादी कब कर सकते हो। तो इसमें दो बातें हैं, अगर अपील का ऑप्शन नहीं है तो आप तुरंत कर लो, ठीक है। अगर उस डिग्री पे अपील का ऑप्शन है तो जब तक वो टाइम एक्सपायर नहीं हो जा रहा, जब तक अपील करने का टाइम है, या अगर उसने अपील कर दी है तो जब तक वो अपील डिसाइड नहीं हो जा रही तब तक आप केस फाइल नहीं कर सकते, ठीक है। पंद्रह ये बोलता है, सोलह हम लोग कर चुके हैं, सत्रह हम लोग कर चुके हैं, अठारह हम लोग कर चुके हैं। सेक्शन उन्नीस बात करता है जुरिडिक्शन की, जुरिडिक्शन कि किस कहाँ पिटीशन जो फाइल की जाएगी कहाँ की जाएगी, किस कोर्ट में की जाएगी, ठीक है, जुरिडिक्शन की बात करता है। उन्नीस का सबसे पहले ये बोलते हैं कि कहाँ पे, जहाँ पे मैरिज सोलमाइज, ठीक है, जहाँ पे शादी हुई थी उस कोर्ट में, जहाँ पे मैरिज आपकी जिस जिस उस कोर्ट में जिसके जुरिडिक्शन में आपकी मैरिज सोलमाइज, जहाँ पे शादी आपकी हुई थी, ठीक। दूसरा, जहाँ पर रिस्पोंडेंट रिसाइड, जब आप केस फाइल करना चाहते हैं उस समय जहाँ पे रिस्पोंडेंट रहता हो वहाँ केस फाइल कर सकते हैं। तीसरा, हाँ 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 तीसरा क्या है? हाँ, both the party lastly reside, both the parties lastly reside, last time आप जहां पे दोनों लोग रहे हो वहां पर, ठीक है। चौथा ये बोलता है अगर जो है रिस्पोंडेंट जो है, सॉरी पेटिशनर जो है, चौथा ये बोलता है पेटिशनर जो है अगर वो वुमेन है, ठीक है, वुमेन है पेटिशनर, अगर मान लो वाइफ अगर केस फाइल कर रही है उस केस में, तो जहां पे वुमेन रिसाइड, जहां पे ये रह रही है, ठीक। पांचवा ये बोलता है कि जहां पे petitioner reside in case of, जहां पे जो केस फाइल कर रहा है वो रह रहा हो, रिसाइड इन केस ऑफ, इस केसेस में कौन से केस में, जब आपको उसमें हम्म, आ, जब वो जो है फॉरेन में रहने लगा हो कोई, क्या है दो चीजें, एक मिनट, हम्म, रिस्पोंडेंट जहां पे respondent reside outside India, respondent reside, अभी समझाता हूं, आउटसाइड इंडिया, या दूसरा, दूसरा आ, सात साल से एब्सेंट वाले क्या कहते हैं, not here for seven years, ठीक है, प्रिजम्पशन ऑफ डेथ, ठीक, प्रिजम्पशन ऑफ डेथ लिख लो, ठीक। इन दोनों केसेस में कहाँ कहाँ केस कहाँ फाइल किया जाएगा भाई, ये इंपॉर्टेंट बात है। जुरिडिक्शन किस कोर्ट में, सबसे पहला, सबसे पहले वहां कर दो जहां पे शादी हुई है, ठीक है, उस कोर्ट की जुरिडिक्शन में। दूसरा जहां पे रिस्पोंडेंट रह रहा हो वहां कर सकते हो। At the time of filing of petition where the respondent reside. तीसरा जहां पे बोथ पार्टीज लास्टली रिसाइड, दोनों लोग साथ में लास्ट में रहे हो। चौथा जहां पे अगर पेटिशनर वुमेन है तो जहां पे वो रह रही हो उस टाइम। पांचवा पेटिशनर जहां पे रह रहा हो वहां पर इन केस ऑफ रिस्पोंडेंट जो है आउटसाइड इंडिया रह रहा है या रिस्पोंडेंट है वो लग रहा है कि वो प्रिजम्पशन ऑफ डेथ सात साल वाला, सात साल से एब्सेंट है, पता ही नहीं कहाँ है, ठीक है। ये आपका था सेक्शन उन्नीस। बीस क्या बोलता है, कंटेंट एंड वेरिफिकेशन, कि जो भी कोई कंटेंट होगा इसमें, कंटेंट एंड वेरिफिकेशन, जो भी कंटेंट होगा उस पर आपको वेरिफिकेशन भी करना पड़ेगा, ठीक है। ये प्लीडिंग एंड ड्राफ्टिंग का मामला है, जैसे हम लिखते हैं ना कि वेरिफिकेशन में डालते हैं, वेरिफिकेशन एक पोर्शन होते है, एक हेडिंग होती है जिस पे नीचे लिखा होता है कि point number one two three four are fact और ये ट्रू हैं। दूसरा जो है believe in my knowledge to be true, उसकी बात कर रहे हैं, कंटेंट एंड वेरिफिकेशन। बीस, उसके बाद सॉरी हाँ हाँ सॉरी बीस, हाँ इक्कीस बोलता है एप्लीकेशन ऑफ सीपीसी, सेक्शन 21 application of CP, applicability of CPC या एप्लीकेशन ऑफ सीपीसी, जहाँ जहाँ पे ज़रूरत होगी वहाँ वहाँ पे सीपीसी अप्लाई होगा। अभी हम लोगों ने एग्जाम्पल देखा था कि जो है उसका जुडिशियल सेपरेट, वो रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट का एग्जीक्यूशन कैसे हो रहा था, ऑर्डर 21 में हो रहा था, ठीक है। इसमें 21 ए टू सी भी है, 21 ए, 21 बी, 21 सी, 21 ए, 21 बी, 21 सी, ठीक है, ये भी हैं। 21 ए क्या बोलता है, power to transfer certain cases, ये सब 1976 में जोड़े गए थे। Power to transfer certain cases, कुछ केसेस में ट्रांसफर कैसे होगा, कुछ केसेस में कौन से दो केसेस इसमें दिए हुए हैं जिसमें ट्रांसफर की बात की गई है। सबसे पहला जुडिशियल सेपरेशन का केस है या डाइवोर्स का केस है, इन दोनों केसेस में ट्रांसफर हो सकता है। कब, अगर मान लो ये सेम डिस्ट्रिक्ट में, सेम डिस्ट्रिक्ट में केस फाइल कर दिया दो, दो कोर्ट में, सेम डिस्ट्रिक्ट में दो कोर्ट में अगर केस फाइल कर दिया गया है तो वो केस मर्ज कर दिए जाएंगे, एक ही कोर्ट में सुने जाएंगे। अगर डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट में केस फाइल हुआ है, ठीक है, डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट में केस फाइल हुआ है तो कौन सी कोर्ट में जाएगा, उस कोर्ट में केस चला जाएगा जिसमें पहले फाइल हुआ था अर्लियर, ठीक है, उस केस में, उस कोर्ट में केस चला जाएगा जिसमें पहले फाइल हुआ था। ये बोलता है transfer of cases in certain cases, section 21 A. 21 B आपका बोलता, हाँ 21 बी बताता है टाइम पीरियड, कितने दिनों में केस खत्म करना है, ठीक है। सबसे पहले 21 बी बोलता है डे टू डे चलेगा। दूसरा, अगर कोई भी पिटीशन है वो 6 मंथ के अंदर डिस्पोज ऑफ हो जानी चाहिए। तीसरा, अगर कोई अपील है, कोई अपील है तो वो 3 मंथ के अंदर, 3 मंथ ही है ना, हाँ, कोई भी अपील है तो उसको 3 मंथ के अंदर पूरा डिसाइड हो जाना चाहिए। ये बताता है इक्कीस बी। इक्कीस सी ये बोलता है कि कोई भी डॉक्यूमेंट इनएडमिसिबल नहीं होगा, कोई भी डॉक्यूमेंट इनएडमिसिबल नहीं होगा इसी ग्राउंड पे, किस ग्राउंड पे, कि वो अनस्टैम्प, अनस्टैम्प्ड है और रजिस्टर्ड नहीं है, ठीक है। कोई भी डॉक्यूमेंट रिलेटिंग टू मैरिज अगर कोई अनस्टैम्प या रजिस्ट्रेशन नहीं है तो फिर वो, अ, सेक्शन 8 नहीं पढ़ा हम लोगों ने। सेक्शन 8 देख लो, सेक्शन 8 में क्या है, रजिस्ट्रेशन ऑफ मैरिज। सेक्शन 8 में रजिस्ट्रेशन ऑफ मैरिज था, कमेंट करके बताते भी नहीं हो कि नहीं पढ़ा, कहाँ से कमेंट करोगे। Registration of marriage, registration of marriage बताता है सेक्शन 8 की कंपलसरी होना चाहिए, कंपलसरी नहीं है, ऑप्शनल है, ठीक है। स्टेट गवर्नमेंट का पावर है कि वो उसको कंपलसरी कर सकते हैं। अगर स्टेट गवर्नमेंट कंपलसरी कर देगी, फिर अगर रजिस्ट्रेशन नहीं कराते हो तो 25 रुपए का फाइन लग सकता है, ठीक। इतना सा बात थी सेक्शन 8। अभी यहाँ पर रजिस्ट्रेशन से ध्यान आया मुझे कि सेक्शन 8 छूटा है। चलो ये हो गया इक्कीस ए बी सी। 22 ये बोलता है proceeding to be in camera, section 22 पूछा जाता है, याद रखिएगा, proceeding to be in camera, और बिना परमिशन के कोई, कोई भी चीज़ पब्लिश नहीं करेगा, ठीक है। उस प्रोसीडिंग का अगर कोई भी बिना परमिशन के करता है तो 1000 रुपए का फाइन लगेगा उसके ऊपर, ठीक। सेक्शन 22।
सेक्शन तेईस बोलता है डिक्री इन प्रोसीडिंग कि कोर्ट का कभी भी डिक्री पास करेगी तो किन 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 चीज़ों का ध्यान रखेगी, जैसे कि कोई भी जो पार्टीज आई है उनके बीच में कॉल्यूजन ना हो, ठीक है, कोई भी पार्टी जो है अपनी गलती का फायदा ना उठा रहा हो, ठीक है, ये सब चीज़ें कोर्ट जब एक, जब सेक्शन 23 में जब डिक्री पास करेगी तो उसका ध्यान रखेगी। सेक्शन 24 बात करता है इंटरिम मेंटेनेंस की। सेक्शन 24 बात करता है इंटरिम मेंटेनेंस या कह सकते हैं maintenance pendant lite, maintenance pendant lite मतलब lite during the pendency of the litigation, ठीक है, during the pendency of litigation court जो है इंटरिम मेंटेनेंस भी ग्रांट कर सकती है, ठीक है। अगर कोई भी इंटरिम मेंटेनेंस की एप्लीकेशन आई है तो इसका प्रोविजो बोलता है कि कोर्ट को जहां तक पॉसिबल हो 60 डेज के अंदर डिसाइड करना पड़ेगा, ठीक है। इंटरिम मेंटेनेंस हम लोग जानते हैं किस लिए दिया जाता है कि जब तक केस चल रहा है तब तक उसका जो है केस का खर्चा, उसका ट्रैवलिंग का खर्चा, उसका रहने खाने पीने का खर्चा निकलता रहे, ठीक है। इसलिए अब उसके पास केस लड़ने के लिए ही पैसा नहीं है तो वो जब वो आप परमानेंट एलिमनी आएगा तब तक तब वो कैसे जिएगी, ठीक है। सेक्शन 25 बात करता है परमानेंट एलिमनी की एक ही बार में, एक बार में या दो बार में परमानेंट एलिमनी, ठीक है। ध्यान रखिएगा, खूब पूछे जाते हैं दोनों सेक्शन। परमानेंट एलिमनी क्या होता है, कोर्ट जो है, जो कोर्ट केस देख रही है, कोर्ट एक्सरसाइजिंग जुरिडिक्शन, वो परमानेंट एलिमनी भी पास कर सकती है at the time of passing any decree, ठीक है। Passing of any decree, any decree का मतलब किसी में भी केस फाइल हुआ हो या सब्सिक्वेंट देयर टू या उसके बाद भी, at the time of passing any decree या सब्सिक्वेंट देयर टू, उसके बाद में भी कभी भी कोर्ट जो है परमानेंट एलिमनी ग्रांट सकती है। पासिंग ऑफ एनी डिक्री का मतलब मान लो हम सेक्शन 9 में जुडिशियल सेपरेशन के लिए गए या 10 में हम सेक्शन 9 में रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट के लिए गए, 10 में जुडिशियल सेपरेशन के लिए गए, 11 में वॉइड मैरिज कराने के लिए गए या वॉइडेबल मैरिज कराने के लिए गए या डाइवोर्स लेने के लिए गए, ठीक है, किसी में भी, या तेरह ए में डाइवोर्स बाय म्यूचुअल कंसेंट, किसी में भी कोई भी डिक्री के लिए हम कोर्ट के पास गए, साथ साथ हम परमानेंट एलिमनी भी मांग सकते हैं। ध्यान रखिएगा ये सेक्शन 24 और 25 बोथ पार्टीज के पास अवेलेबल हैं, ठीक है। केवल यही एक एक्ट ऐसा है बोथ पार्टी जो हस्बैंड को भी मेंटेनेंस दिलवा सकता है। सेक्शन 125 ऑफ द सीआरपीसी हस्बैंड को नहीं दिलवा सकता, या कोई भी ऐसा एक्ट जैसे Hindu adoption and maintenance act में भी आप सेक्शन 18 में मेंटेनेंस मांग सकते हैं, वो हस्बैंड को कोई मेंटेनेंस नहीं दे सकता, सिर्फ 24 और 25 में ही हस्बैंड मांग सकता है, ठीक है। तो कोई भी at the passing of any decree ये पास कर सकते हैं या सब्सिक्वेंट देयर टू, कैसा कैसे मेंटेनेंस देंगे, या तो ग्रॉस सम हो, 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 हो। या तो ग्रॉस सम एक ही बार में पूरा दे देंगे कि 20 लाख रुपए दे दो, इसे हटाओ, बात खत्म करो, ग्रॉस सम, या मंथली या पीरियोडिकल, ठीक है, मंथली या पीरियोडिकल, ठीक है, मंथली भी बोल सकते हैं या पीरियोडिकल भी। मान लो किसान ईसान है तो उससे मंथली क्या कहेंगे, मंथली थोड़े उसकी इनकम आती है, तो उससे बोलेंगे जब जब फसल कटे छः महीने में तब तक पैसे देते रहना, ठीक है। तो मंथली या पीरियोडिकल हो सकता है या एक ही बार में ग्रॉस सम भी हो सकता है, ठीक है। इसका 25 का 2 और 3 ये बोलते हैं, सेक्शन 25 के 2 और 3, 25 ही है, हाँ, 25 का 2 और 3 ये बोलते हैं कि वेरी भी हो सकता है, वेरी भी हो सकता है और रिसाइंड खत्म भी हो सकता है, ठीक है। अगर कोई भी कोर्ट ने ऑर्डर मेंटेनेंस का परमानेंट एलिमनी का पास किया है तो बाद में चेंज भी हो सकता है, रिसाइंड भी हो सकता है। 25 का 2 और 3 इस बात की बात करते हैं। वेरी कब होगा, चेंज इन सर्कमस्टांसेस हो, सर्कमस्टांसेस में चेंजेस आ गए हैं, और या उसने दूसरी शादी कर ली हो अगर डाइवोर्स का केस है तो, या वो लिविंग इन एडल्ट्री मतलब अनचेस्ट हो गई हो। इस केसेस में रिसाइंड भी किया, रिसाइंड माने ख़त्म भी किया जा सकता है और वेरी भी किया जा सकता है, ठीक है। हाँ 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 बस 26 में कस्टडी ऑफ चिल्ड्रन है। इसके साथ साथ सेक्शन 26 कस्टडी ऑफ चिल्ड्रन जल्दी से हम लोग ख़त्म करने वाले हैं इतनी आसानी से। अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो और भी बाकी के एक्ट भी ऐसे ही क्विकली हम लोग पढ़ लेंगे, ठीक है। बस आपके कमेंट और लाइक के वजह से अगला वीडियो, भाई हमें भी तो वो चाहिए ना मोटिवेशन डालने का, हम्म। अगर आप लोग कमेंट करते रहेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा और मैं जल्दी आपके लिए और भी एक्ट की सारी वीडियो ले आऊँगा, ठीक है। चलिए, कस्टडी ऑफ चिल्ड्रन क्या है? Custody of children section 26 power देता है कोर्ट को कि वो चिल्ड्रन की कस्टडी को भी ऑर्डर कर सकते हैं। इसमें भी अगर कोई एप्लीकेशन दी है, ठीक है, उसके मेंटेनेंस के लिए या उसके लिए, तो वो भी 60 डेज के अंडर हमें डिसाइड करना पड़ेगा, मतलब हमें का मतलब है कोर्ट को। सेक्शन 27 बोलता है कि प्रॉपर्टी को लिए भी हम कोई order, disposal of property, property के लिए भी हम ऑर्डर पास कर सकते हैं। डिस्पोजल ऑफ प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी के लिए भी हम ऑर्डर पास कर सकते हैं, ठीक, कोर्ट अगर चाहे तो कर सकती है। लेकिन इसमें दो बातें हैं, प्रॉपर्टी एग्जिस्ट, वो प्रॉपर्टी के लिए ऑर्डर पास करते हो, या तो वो at the time of marriage वो प्रॉपर्टी होनी चाहिए, या उस पर दोनों की ज्वाइंट ऑनरशिप, इन दोनों में से कुछ एक हो, ठीक है, ज्वाइंट ऑनरशिप हो या property at the time of marriage होनी चाहिए, ठीक है। बाद में कोई प्रॉपर्टी आती है उसके लिए आप डिस्पोजल के ऑर्डर नहीं दे सकते। सेक्शन 28 में अपील है। अपील का क्या दिया हुआ है? अपील का दिया हुआ है कितने दिन के अंदर, 90 डेज के अंदर आपको पूछा जाता है खूब, कितने दिन के अंदर अपील कर सकते हैं, 90 डेज के अंदर। ये 90 डेज पहले 30 डेज था, 30 डेज था, 2003 के अमेंडमेंट से इसे 90 डेज किया गया, ठीक। चलो तो उसके बाद में 28 से enforcement of decree and order, enforcement वैसे ही होगी, कोई भी ओरिजिनल सिविल ज्यूरिडिक्शन कोर्ट जो होती है उसकी डिक्री या ऑर्डर इन्फोर्स होते हैं, ऐसे ही इसके इन्फोर्स किए जाएंगे। 29 हमारा अपील, वो सॉरी सेविंग है, सेविंग हमने सबसे पहले ही देख लिया था। 30 रिपील हो चुका है। हम्म, 30 था क्या, एक मिनट, हाँ हाँ यस, 30 रिपील हो चुका है। इसी के साथ हमारा Hindu Marriage act 1955 खत्म होता है। उम्मीद करता हूं आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, क्विक रिवीजन हो गया होगा, ठीक है। और बस ऐसे ही कमेंट करके बताते रहिएगा कि और कौन से सब्जेक्ट आपको चाहिए, हम ऐसे ही कोशिश करते रहेंगे, जल्दी जल्दी आपके लिए वीडियो लाते रहें, ठीक है। Thank you.